फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल करंट इश्यू पर स्वागत है। दोस्तों, यह वीडियो आज आपके लिए बहुत खास है एआईसीटी internship को लेकर। आप सभी ये वीडियो पूरा देखिए और अपने दोस्तों को ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिए और जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन करिए। लगभग 12 लाख अर्थात 12 लाख का फ्री कूपन कोड आपको मिल रहा है, जिसके अंतर्गत आप 12 लाख तक के फ्री कोर्स सीख सकते हैं। ये एआईसीटी की तरफ से internship कराया जा रहा है, जो कि दो दिन लास्ट बचे हुए हैं, सत्रह तारीख आज और कल की डेट में आपको रजिस्ट्रेशन करना है। तो जल्द से इस चीज़ को रजिस्ट्रेशन करिए और अपने दोस्त को भी शेयर करिए जिससे वो भी कर सके। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको रजिस्ट्रेशन करना बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस वेबसाइट का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जो कि आपके एआईसीटी की ऑफिशियल वेबसाइट है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा या टेलीग्राम पर से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपकी सुविधा के लिए दोनों जगह आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एआईसीटी की जैसे उस लिंक पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। हमें करना क्या है, हमें करना है रजिस्ट्रेशन इस पर। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए सिंपली आपको रजिस्ट्रेशन का इस प्रकार इंटरफेस होगा। तो पहले आपको यहाँ पर स्टूडेंट दिखेगा, स्टूडेंट को हम स्टूडेंट है इसलिए हमें रजिस्ट्रेशन स्टूडेंट के जरिए करना है। तो आपको स्टूडेंट पर क्लिक करना है, इस प्रकार से इंटरफेस आएगा, आपको नीचे करना है। फिर अगर आप डिप्लोमा बीटेक स्टूडेंट हैं तो आपको एआईसीटी अफिलिएटेड और ऑर्गेनाइजेशन पर क्लिक करना है। अगर आप यूजीसी या इग्नू या अदर्स के हैं तो नॉन अफिलिएटेड मतलब नॉन एआईसीटी अप्रूव करना है, ठीक है। तो जैसे डिप्लोमा स्टूडेंट है मैक्सिमम इस चैनल पर, तो आपको हम यहाँ पर डिप्लोमा के तौर पर बता रहे हैं। तो सिंपली आपको एआईसीटी अप्रूवल पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। एआईसीटी अफिलिएटेड जो ऑर्गेनाइजेशन इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर सारी डिटेल्स को आपको स्टेप बाय स्टेप फिलअप करना है। देखिए वीडियो लास्ट तक देख लीजिएगा जिससे कोई गलती आप ना करें। एक मिनट की यहाँ पर मैं ये दो चार मिनट में ये सारी चीज़ें क्लियर करने वाला हूँ। तो पहला तो यूनिवर्सिटी कॉलेज इंस्टीट्यूट क्या नियम है आपके कॉलेज का, इंस्टीट्यूट का। दूसरा आप इंस्टीट्यूट का टाइप क्या है, गवर्नमेंट है, एडेड है, जैसे कि देख सकते हैं गवर्नमेंट है कि गवर्नमेंट एडेड है या फिर प्राइवेट कॉलेज है या फिर आपका प्राइवेट एडेड है, क्या है आपका स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो सिंपली जैसे कि हम यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज को चूज कर लेते हैं, तो मान लीजिए किसी स्टूडेंट का गवर्नमेंट है, ठीक है, तो गवर्नमेंट कॉलेज को यहाँ पर चूज करते हैं। यहाँ पर आपको क्या होगा, यहाँ पर स्टूडेंट का आईडी अर्थात इनरोलमेंट नंबर आपको फिलअप करना है, ओके। तो यहाँ पर क्या है दोस्त, आप फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर किसी भी ईयर के हैं, आप यहाँ पर इसको रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पर वैसे फाइनल ईयर के स्टूडेंट ही मैक्सिमम इंटरेस्ट में आप देखते हैं कि फाइनल ईयर के internship करते हैं, तो आप सभी भी जो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर वो भी इसको कोशिश करेंगे, अपना आप ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर इस वीडियो को दो दिन के अंतर्गत कल की डेट तक आप देख लेते तो रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो यहाँ पर दोस्त यूनिवर्सिटी और कॉलेज इंस्टीट्यूट का नेम अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको फिलअप करना है। जैसे हमने गवर्नमेंट कॉलेज चूज कर लिया, अब यहाँ पर कोई गवर्नमेंट कॉलेज जैसे डिप्लोमा में देखते हैं तो यहाँ पर जैसे गवर्नमेंट कॉलेज गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक जैसे होता है नेम, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक बरेली देख लेते हैं। जैसे दोस्त यहाँ पर आप गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक बरेली हम सर्च कर देते हैं। जैसे ही यहाँ पर आप गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक बरेली करेंगे, ठीक है, इस प्रकार से आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर स्टूडेंट का आईडी आपको यहाँ पर फिलअप करना है, अर्थात इनरोलमेंट नंबर, आपको इनरोलमेंट नंबर अपना फिलअप करना है, ठीक है। जिस भी सेमेस्टर में है, जैसे कि आप फाइनल ईयर में है तो अपना फाइनल ईयर जो भी इनरोलमेंट नंबर है पिछले का या इस समय का, उसको आप फिलअप कर दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दोस्त है फर्स्ट नेम से और मिडिल नेम, लास्ट नेम, समझिएगा। फर्स्ट नेम जैसे कि आपका मान लीजिए श्याम कुमार यादव, इस प्रकार से नेम है तो श्याम यहाँ पर आपने लिखा, कुमार लिखा, यहाँ पर आपने यादव लिख दिया। या फिर आपका जैसे अभय सिंह यादव, इस प्रकार से कुछ भी आपका यहाँ पर नेम है तो कुल मिलाकर मिडिल मिडिल में आपको अपना जो कुमार आता है उस प्रकार से, जैसे मान लीजिए किसी का नाम है आ, आपका शिवम मिश्रा नेम है तो आपको शिवम यहाँ पर फिलअप करना है, मिश्रा आपको लास्ट में फिलअप कर देना है, मिडिल में नहीं फिलअप करना। अगर तीन है तो आपको इस प्रकार फिलअप कर सकते हैं, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होगी, आप फिलअप कर सकते हैं। ये मैंने आपको बता दिया तरीका। तो एक स्टेट का है यहाँ पर, आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, तो आपको जैसे यूपी की बात करें तो यूपी जस्ट नीचे आइएगा तो ये फोर्थ नंबर पर आपको मिल जाएगा स्टेट यूपी, आपने सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर क्या है, सिटी आप चेंज कर लीजिएगा, सिटी यहाँ पर, ठीक है, सिटी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। आप यहाँ पर सिटी या फिर इसमें इस चीज़ से अगर समझा जाए तो आप जिसको जहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं उसी को आप सेलेक्ट करिएगा। आपका कॉलेज किस सिटी में है तो वहीं पर इसको सिटी कर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे यह बरेली से हमने किया तो बरेली से इसको कर लीजिएगा। कॉन्टैक्ट नंबर आपको अपना फिलअप करना है, साथ में ईमेल आईडी आपको सही फिलअप करना है, चूँकि ईमेल आईडी पर ही एक आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। साथ में आपको एक स्ट्रांग पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड का मतलब जैसे कि आप कुछ भी बना सकते हैं, जैसे कि आप Shiv at the rate one two three four, या फिर आप इधर कुछ भी चेंज कर सकते हैं। थोड़ा पासवर्ड इस प्रकार से रहेगा तभी वो लेगा, ठीक है, आप समझ सकते हैं। वैसे पासवर्ड आप बना लेते होंगे, तो इस चीज़ को आपको इसी पासवर्ड से आपको लॉगिन भी बाद में करना है, इस चीज़ का ध्यान रहे। तो ये पासवर्ड दोनों आप फिलअप करेंगे, फिर सो पासवर्ड करके आप देख भी सकते हैं आप पासवर्ड आपने क्या फिलअप किया है, उसको आप स्क्रीनशॉट करके रख सकते हैं या फिर लास्ट में आप सेव कर सकते हैं। नेक्स्ट सिक्योरिटी क्वेश्चन, अर्थात सेलेक्ट सिक्योरिटी क्वेश्चन क्या है, इसमें आपको पूछेगा दोस्तों what is your favourite colour या your first college name, what is your favourite game, मतलब एक सिक्योरिटी आप कुछ भी कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पर फेवरेट कलर ही कर लिया तो फेवरेट कलर यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, और यहाँ पर सिक्योरिटी आंसर के रूप में हमने यहाँ पर कुछ भी यहाँ पर कलर के रूप में, जैसे कि हम यहाँ पर ब्लैक यहाँ पर चूज कर लेते हैं, ठीक है, ब्लैक हमने कर लिया। तो ये आपका क्या हुआ, बस एक सिक्योरिटी कोड है और कोई दिक्कत नहीं। ये आप यहाँ पर सो आंसर दिख नहीं रहा है बट ये कर सकते हैं, ठीक है, सिक्योरिटी आंसर। इसके बाद मेन इंपॉर्टेंट यहाँ पर है apply for NEET free products. यहाँ पर अगर नी, नीट फ्री प्रोडक्ट्स की बात करें तो यहाँ पर आपका क्या है कि इसमें आपको यहाँ पर देख सकते हैं।
ये चीज़ आपको ऊपर ही दोस्तों देखने को मिल रही थी बार बार, ठीक है। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक मिनट फिर से, please keep your reservation certificate S C, S C, S T, S C, O B C या फिर ई डब्ल्यू एस के स्टूडेंट हैं, ठीक है। तो ओनली यहाँ पर आपको बताया गया है कि read ready ready to upload and evil twelve lakhs twelve lakhs need free coupon. तो आप जल्द से इस पर रजिस्ट्रेशन करेंगे तो इसकी process और ये फ़ायदा आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या फिलअप करना है, आपको अपना जेंडर, कैटेगरी, ठीक है, अपना आपको जेंडर फिलअप करना है। इसके बाद आपको कैटेगरी, आप कैटेगरी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ का ध्यान रहे। जनरल, एससी, एसटी या ईडब्ल्यूएस क्या है आपका, ठीक है, कुछ भी यहाँ पर आप फिलअप कर सकते हैं। जैसे ईडब्ल्यूएस फिलअप कर दिया गया तो ईडब्ल्यूएस फिलअप करते हैं तो आपको ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करना होगा। यहाँ देखिए ईडब्ल्यूएस का जो सर्टिफिकेट है वो आपको फिलअप करना होगा। यहाँ पर चूज पर आपको क्लिक करना है तो आपको अपलोड का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर जैसे ओबीसी की बात करें तो यहाँ पर अगर आप ओबीसी स्टूडेंट हैं तो आप फिलअप करेंगे तो आपको भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। लास्ट प्रेफरेंस कोड का कोर्स का मतलब है कि लास्ट टाइम आपने क्या किया है, अर्थात अगर आप डिप्लोमा स्टूडेंट हैं तो लास्ट टाइम आप ट्वेल्थ किए होंगे या फिर आप टेंथ किए। अगर टेंथ स्टूडेंट आप थे पहले, आप डायरेक्ट टेंथ के बाद आप डिप्लोमा कर रहे हैं तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, लास्ट प्रेफरेंस आप चूज करेंगे तो आपको टेंथ और ट्वेल्थ और डिप्लोमा का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो अगर डिप्लोमा स्टूडेंट हैं तो हम ट्वेल्थ भी चुन सकते हैं अगर आपने ट्वेल्थ किया था लास्ट टाइम, या फिर आपका ट्वेल्थ था तो टेंथ। अगर मान लीजिए हम यहाँ पर चूज करते हैं ट्वेल्थ, ठीक है। एकेडमिक परसेंटेज का मतलब क्या है, लास्ट टाइम जो आपने ट्वेल्थ किया है इसका परसेंटेज कितना था, तो इस चीज़ का ध्यान रहे, अपना आपका फॉर्म नहीं लेगा। ध्यान क्या रहे, जैसे मान लीजिए आपका एट्टी परसेंट आपका बना था ट्वेल्थ में आपका परसेंटेज, तो एट जीरो आपको इतना ही फिलअप करना है। ऐसा बिल्कुल नहीं करना कि आप एट जीरो के बाद आप परसेंटेज का भी यहाँ पर चिन्ह लगा देंगे तो नहीं लेगा, ठीक है। चूँकि ये यहाँ पर बिल्कुल क्लियर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, please do not include percentage sign, ये परसेंटेज साइन को आपको क्लिक मतलब इसके साथ इंक्लूड नहीं करना है, तो इसको हम हटा देते हैं, ठीक है, तभी ये आपका ले पाएगा। तो ये परसेंटेज आपने फिल, अब प्रेफरेंस कोड, प्रेफरेंस कोर्स जो आपका है वन टू तीन, तीन आपको प्रेफरेंस करना है। वैसे कोर्स आप सभी के देखने मिलेंगे, लेकिन आपको प्रेफरेंस किसको देना है, तो यहाँ पर बहुत से कोड हैं, मतलब कोर्स हैं, आप देख सकते हैं। ऑल बेस्ड पाइथन, यहाँ लगभग आप देख सकते हैं लगभग 10 लाख का ये है कोर्स, ठीक है। ये रुपए आपको नहीं मिलेंगे, ये कूपन कोड आपको मिल रहा है, फ्री कूपन, इसके जरिए आप सीख सकेंगे इन चीज़ों को, आप ऑनलाइन यहाँ पर फ्री आप सीख पाएंगे, ठीक है। ये ए आई सी टी की तरफ से ये चीज़ें दी जा रही। सी, सी प्लस प्लस, आप जावा प्रोग्रामिंग, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। पचास हज़ार का ये पूरा कोर्स है, मतलब ये चीज़ें आप सीखने से जाएंगे तो आप बाई करेंगे तो इतने इतने रुपए का आपको मिलेगा, ठीक है। आप देख सकते हैं ये सारे कोर्सेस हैं, इसमें से कोई भी कोर्स आप चूज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत से कोर्सेस हैं। अगर बेसिक की बात करें तो आपको ये सारी चीज़ें थोड़ी आनी चाहिए, जैसे कि आपको C, C plus plus, Java programming या ऑल बेस्ड पाइथन, ये सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए। मान लीजिए हमने इस कोर्स को पहले प्रेफरेंस दे दिया, इसके बाद और भी आपको सेकंड प्रेफरेंस देना है, ठीक है। तो मशीन लर्निंग विद पाइथन आप देख सकते हैं, या फिर आप जैसे कि ऑटो कैड में स्टूडेंट सीखते हैं तो ऑटो कैड का देखिए यहाँ पर ऑप्शन देखा जाता है, आपको ऑटो कैड का हम ऑप्शन देखते हैं। ऑटो कैड की दोस्त बात करते हैं, देखिए जैसे कैड यूजिंग ऑटोडेस्क इन्वेंटर, तो इसको भी आप ले ले सकते हैं, ठीक है। डिप्लोमा स्टूडेंट हैं इस चीज़ को सीखना चाहिए, सेकंड प्रेफरेंस, ठीक है। और भी यहाँ पर देख लेते हैं दोस्त, यहाँ पर और भी कोर्सेज जैसे थर्ड एक पॉइंट और समझ लेते हैं लास्ट में, आइए देखते हैं क्या है लास्ट में। बहुत से यहाँ पर कोर्सेज हैं दोस्त, ठीक है। जावा सी प्लस प्रोग्रामिंग ये तो हमने देख लिया है, बिग डाटा, चलिए पहला ही ले लेते हैं, ऑल बेस्ड पाइथन, ये टेन लाख का जो है, ठीक है, पहला हम इसको चूज, मतलब इतना हमने कर लिया। इसके बाद आपको I am not robot पर इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे ये चीज़ आप क्लिक कर देते हैं, ठीक है, तो आप सारी चीज़ें अगर आप सही से सही से सारी चीज़ें आपने फिलअप किया है, ठीक है, और ध्यान रहे इसका आप जो फ्लिप करेंगे ये आपका पीडीएफ फॉर्म में नहीं होना चाहिए कास्ट सर्टिफिकेट, ये ओनली आपका जेपीजी या जेपीजी या पीएनजी, अर्थात फोटो जो होती है आप पीएनजी में या जेपीजी में जो होती है उसी को आपको सेव करके अपलोड करना है। और ये चीज़ आपको ध्यान रहे कि वो थ्री एम बी के कम होनी चाहिए, ठीक है, या फिर आपका टू पॉइंट फाइव एम बी का हो या वन पॉइंट नाइन का हो, टू का हो, थ्री एम बी से कम होना चाहिए जो आप अपलोड करेंगे। उम्मीद करता हूँ समझ चुके होंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको अपलोड करने के बाद, सारी चीज़ें फिलअप करने के बाद फाइनली आपको यहाँ पर क्या करना है, रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे, अब मैं आगे का process आपको जो कंप्लीट किया है मैंने पीडीएफ के फॉर्म में बना के रखा है उसको।